तो एक बार फिर आपका स्वागत है माइनक्राफ्ट के नए एपिसोड में। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए माइनक्राफ्ट की अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आ चुका हूँ। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक और धमाकेदार एक ऐसी बेडरॉक एडिशन की टेक्निक लेके आया हूँ जो आप अपने माइनक्राफ्ट में यूज़ कर सकते हो। जी हाँ, आप अपने माइनक्राफ्ट में ये टेक्निक यूज़ कर सकते हो और आप इस टेक्निक की मदद से आप भी अपने वर्ल्ड में, जी हाँ, आप भी अपने वर्ल्ड में जो है ढेर सारे ढेर सारे आप लोग जो है टाइम ढेर सारी जो है आप लोग अपने वर्ल्ड में डुप्लीकेटर मशीन बना सकते हो। तो दोस्तों आज मैं जो डुप्लीकेट करने वाला हूँ इस पे शायद आपको पहले भी एक दो वीडियो मिल जाएंगी जो 1.70 पे काम करती है, लेकिन 1.18 पे अगर ये टेक्निक आप यूज़ करना चाहते हो तो आपको हमारी ये वीडियो पूरी देखनी है। तो दोस्तों चलिए आज की ये वीडियो मैं शुरू करता हूँ और आपको जो टेक्निक बताने वाला हूँ आपको बस इसी टेक्निक को यूज़ करना है। तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए जो है आपको सबसे पहले कोबलस्टोन लेना है। कोबलस्टोन को आपको यहाँ पे इस तरह से प्लेस कर लेना है। आप प्लेस कर लीजिए। प्लेस करने के बाद आपको इस तरह का एक जो है बनाना है, तीन ब्लॉक का आपको बनाना है। इसके ऊपर आपको जाना है, इस तरह से आपको जो है दो ब्लॉक ऊपर जाना है। दो ब्लॉक ऊपर जाने के बाद आपको यहाँ पे एक पिस्टन रखनी है। इस तरह से आप पिस्टन रखिए। पिस्टन रखने के बाद तो आपको I am sorry दोस्तों, तो आपको इस तरह से पिस्टन जो है रखनी है। पिस्टन रखने के बाद आपको इसके आगे स्लाइम ब्लॉक लगाना है, इसके नीचे आपको स्लाइम ब्लॉक लगाना है, इसके आगे आपको इस तरह से स्लाइम ब्लॉक जो है आपको यहाँ पे इस तरह से बनाना है। आप लोग देख सकते हो इस तरह से बन जाएगा। बनने के बाद आपको यहाँ पे इस तरह से कोबल स्टोन या फिर आप लोग गिलास से कवर कर सकते हो, तो आप जिससे भी चाहो उससे कवर कर सकते हो। तो आपको इस तरह से पूरा कवर कर लेना है। आप भी इसी तरह से जो है कवर कर लीजिए, कवर कर लीजिएगा। कवर करने के बाद आपको वाटर लेना है। वाटर को आपको यहाँ पे और यहाँ पे डालना है। अब आपको देखना है कि वाटर आपका कहाँ तक आ रहा है। अगर आप चाहते हो कि वाटर का यूज़ ना करो तो आप फैन गेट भी लगा सकते हो, आप लोग कुछ भी लगा सकते हो। यहाँ तक वाटर आ रहा है, आपको यहाँ पे डिग करना है इस तरह से, यहाँ पे इस तरह से डिग करना है। एक चेस यहाँ पे रखनी है इस तरह से, तो आप इस तरह से एक चेस रखिए। उसके बाद यहाँ पे आपको आना है, यहाँ पे हॉपर इस तरह से आपको कनेक्ट कर लेने हैं। हॉपर कनेक्ट होने के बाद आपको इसे भी पूरा कवर कर लेना है। आप इस तरह से इसे कवर कर सकते हैं। तो हमने इसे कवर कर लिया। कवर करने के बाद आपको एक ऑब्जर्वर लेना है। ऑब्जर्वर को आपको यहाँ से नीचे लगाना है इस तरह से।
आपको इस तरह से ऑब्जर्वर लगाना है। इसके पीछे भी एक ऑब्जर्वर आपको इस तरह से लगाना है। इस तरह से आपको लगा देना है। लगने के बाद आपको यहाँ पे एक लीवर लेना है और लीवर को आपको यहाँ पे कनेक्ट करना है। अब लीवर आप लोग कहोगे कि कनेक्ट कैसे करें, तो यहाँ पे आप लोग कनेक्ट कर लो। उसके बाद आपको रेड डस्ट लेनी है, तो यहाँ पे मैं रेड डस्ट ले लेता हूँ, रेड डस्ट, ओके। और उसे जो है आपको यहाँ से इस तरह से लीवर के साथ जो है कनेक्ट करते हुए आपको लेके जानी है। पिस्टन तक आपको जो है उसे यहाँ तक इस तरह से लेके चले जाना है। आप लेके चले जाएं। लेके जाने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको इसके ऊपर इस पट इस ऑब्जर्वर के ऊपर एक इस तरह से रेल पटरी रखनी है, जो भी आप लेना चाहो आप उसे लगा दो। लगाने के बाद आपकी ये मशीन तैयार है। अब आपको बस इस मशीन को एक्टिव करना है। एक्टिव करने के लिए आपको नीचे आना है और ये जो लीवर है इसे आपको एक्टिव करना है। तो लीवर को हम एक्टिव करते हैं। तो दोस्तों लीवर एक्टिव करना है और जैसे ही आप लीवर को एक्टिव करोगे तो यहाँ पे आपको दो बार फ्लिप करना है। दो बार फ्लिप करते ही आपकी जो मशीन है वो इस तरह से वर्क करेगी। आप लोग देख सकते हो इस तरह से मशीन काम करेगी और आपके जो यहाँ पे रेल है वो भी डुप्लीकेट होंगी। जी हाँ, यहाँ पे आपकी जो भी आप रेल वहाँ पे रखोगे माइनक्राफ्ट, वो यहाँ पे डुप्लीकेट होंगी और आप इस टेक्निक की मदद से अपने लिए अनलिमिटेड रेल डुप्लीकेट मशीन बना सकते हो। तो दोस्तों 1.18 के अपडेट में ये काम करता है, आप भी इसे यूज़ कर सकते हो और ढेर सारी रेल डुप्लीकेट कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।